आज मैं आपके साथ आलू चीजी पराठा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ ये केट्स स्पेशल है और बनाने में बहुत ही आसान है तो चलिए देखते हैं के लिए सबसे पहले आपको एक बॉल में लेना होगा दो कप आठा एक कप मैदा, थोड़ी सी कटी हुई धनिया, एक टेबल स्पून ओयल और स्वादानुसार नमाक इन समीर सामग्रियों को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम डालेंगे डिड़ कप उबले हुए मैश्ट आलू इन आलू की साहता से ही आप डोग उत्यार कर सकते हैं अगर आवश्चता हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं ये डोग बिलकुल रोटी के डोग की तरह ही बनेगा नजादा टाइट नजादा लूज अब आपको एक बॉल में लेना है 200 ग्राम मोजरेला चीज आप नॉर्मल चीज भी ले सकते हैं मैंने इस चीज को ग्रेट कर लिया है अब इसमें हम डालेंगे एक टीजपून चिली फ्लैक्स एक टीजपून अरगैनो एक टीजपून ब्लैक पेपर पाउडर और स्वाधनसार नमा पी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी स्टफिंग प्यार है चलिए पराठी बनाना शुरू करते हैं इसके लिए आपको आटे में से एक लोई लेनी है उसमें स्टफिंग डालके गोल पराठी बना लेने हैं झालके बनाना शुरू करते हैं झालके बनाना शुरू करते हैं झालके बनाना शुरू करते हैं आपराद कि भुगार गविंपो हम गरों तबी पीपी किसा अटसे से गलाश रुगारी यपारि कि भुगार ओब ए我 सके वुगाराण पैारी एविंपोश कि भुगारादन युगारी भी पोलाश इस जाया विंपोरन त मोपरादा ह कि आपगे खुगार। झाल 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 पराठे बनकर बिल्कुल त्यार है ये उपर से जितने क्रंची है अंदर से उतने ही चीजी है आप प्लीज घर पे इसको ट्राई इक पर जरूर करें और कमेंट स्रक्षन में मुझे कमेंट करकर जरूर बताएं उमीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना न भूले इंजोई और चीजी पराठा टेक केर और हैपी कुकिंग